साथियों, देश का हर छोटा बड़ा शहर 21 सदी के भारत की अर्थेववस्ता का बड़ा सेंटर होने वाला है। हमारी दिल्ली तो देश की राजधानी भी है। आज जब 21 सदी का भारत दुनिया में नई पहचान बना रहा है, तो हमारी राजधानी में वो भव्यता रिफ्लेक्ट होनी चाहिए। इतना पुरारा शहर होने के वज़े से इसमें चुनोतिया जरूर है, लेकिन इन चुनोतियों के साथ ही हमें इसको आधुरिक्ता की नई पहचान भी देनी है। इसलिए आज दिल्ली को आधिनुत स्वरूप देने के लिए अने को प्रयास किये जा रहा है। दिल्ली में इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को बढ़ाने के लिए सरकार ने इनकी खरीत पर टैक्स में भी छूर दी है। दिल्ली की सेंकडो कॉलोनियों का नियमित करण हो या फिर जुग्यों में रहने वाले परिवारों को बहतर आवास देने का प्रयास। दिल्ली की पुरानी सरकारी इमारतों को आज की जरुरत के अनुसार एन्वार्मेंटरल फ्रेंडली बनाये जा रहा है। जो पुराना इंफरस्टेक्टर हैं उसको आधुनिक टेक्नलोजी आधारी इंफरस्टेक्टर से बढ़ला जा रहा है। साथियों दिल्ली में पुराने टूरिस्ट डेस्टिनेशन के अलावा 21 सदी के नए आकरशन भी हो इसके लिए काम जारी हैं। दिल्ली इंटरनेशनल कांफरेंस, इंटरनेशनल एक्जिमिशन, इंटरनेशनल बिजनेश टूरिजम इसका आहम सेंटर होने वाला है। इसके लिए द्वारिका में देश का सबसे बड़ा सेंटर बन रहा है। इसी तरह एक और जहां नई संसत भवन के निर्मान का काम शुरू हुआ है, वहीं एक बहुत बड़े भारत बंदना पार्क, भारत बंदना पार्क को भी तैयार किया जा रहा है। ऐसे हर काम से दिल्ली वालों के लिए हजारों रोजगार भी बन रहे हैं और शहर की तस्वीर भी बदल रही है। दिल्ली 130 करोड से अधिक आबादी की दुनिया की बड़ी आर्थिक और सामरिक ताकत की राधदानी है। उसी भविता के दर्सन यहां होने चाहिए। मुझे विश्वास है कि हम सब मिलकर काम करते हुए दिल्ली के नागरिकों का जीवन और बहतर बनाएंगे, दिल्ली को और आधुनिक बनाएंगे। कि आर नागर दिल्ली को और हम जदी कि बनाएंगे।